Hello and welcome to WsCube Tech. आज की इस MATLAB के वीडियो में हम वापस देख रहे हैं कि सिमुलेशन के अंदर हम मॉड्यूलेटेड सिग्नल को जो जनरेट किया था उसको हम वापस डीमॉड्यूलेट कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हमने मॉड्यूलेशन के अंदर एम वेव को देखा था जनरेट होते हुए। तो वापस मैं एक बार बता देता हूँ आपको कि ये हमने कैरियर सिग्नल लिया था, ये हमने मैसेज सिग्नल लिया था और यहाँ पे कांस्टेंट टर्म नहीं लिया था। तो अब हम यहाँ पे कांस्टेंट टर्म भी ले रहे हैं और उसको हम ऐड कर रहे हैं और उसके बाद हम एम वेव के अंदर ले रहे हैं। तो ये कैरियर सिग्नल है और ये हमारे पास मैसेज सिग्नल है। हम एक बार देख लेते हैं फटाफट मैसेज सिग्नल की प्रॉपर्टी क्या रखी है हमने। तो मैसेज सिग्नल के अंदर जो प्रॉपर्टी रखी है वो एम्पलीट्यूड फाइव है, बट हम इसको वन रख देते हैं और इसको अप्लाई करते हैं। पहले वाले वीडियो के अंदर जो Amplitude Modulation लिया था उसके अंदर भी एम्पलीट्यूड हमने वन रखा था। तो चलिए यहाँ पे वन रख दिया और फ्रिक्वेंसी भी वन है। जो कैरियर सिग्नल है उसका हमने फ्रिक्वेंसी टेन टाइम्स बढ़ाया था और फिफ्टी टाइम्स बाद में इंक्रीज़ किया था। अभी हम यहाँ पे फिफ्टी टाइम्स ही रहने दे रहे हैं और एम्पलीट्यूड का जो एम्पलीट्यूड है हमारा उसको हम थ्री टाइम्स बढ़ा रहे हैं। आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग एम्पलीट्यूड रख सकते हैं। इसका ज़्यादा इफेक्ट जब आता है जब हम Amplitude Modulation के अंदर मैक्सिमम मॉड्यूलेटिंग फ्रिक्वेंसी के अंदर जो मैक्सिमम मैग्नीट्यूड ऑफ एनवेलप बनता है वो कितना होता है और मिनिमम एम्पलीट्यूड कितना बनता है उस पर डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे हम चाहें तो वन भी रख सकते हैं, चाहे टू और थ्री, डिपेंडिंग अपॉन हमें मॉड्यूलेशन किस रेशियो का चाहिए। मॉड्यूलेशन यानी कि maximum amplitude to minimum amplitude, उस पर आप इसके एम्पलीट्यूड को रख सकते हैं। तो चलिए मैं अभी यहाँ पे थ्री रखता हूँ और यहाँ पे हमारा एम वेव जनरेट हो गया है। तो एम वेव को हम डायरेक्टली अब हम स्कोप में वापस कनेक्ट कर देते हैं। हम यहाँ पे मैसेज सिग्नल लेते हैं फर्स्ट पॉइंट पे और जो सेकंड टर्मिनल है उस पर हम ले लेते हैं कैरियर सिग्नल। तो ये हम देख चुके थे कि एक स्कोप के अंदर मल्टीपल सिग्नल्स को कैसे जनरेट करते हैं और उसको चेक कैसे कर सकते हैं। हम ये देख चुके थे कि मल्टीपल सिग्नल को कैसे इनपुट में लेते हैं स्कोप के ऊपर हम और हम उसको कैसे देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं डबल क्लिक करता हूँ तो ये देखिए हमारा आउटपुट आ चुका है। एक बार वापस से रन करते हैं इसको। रन करने पे ये देखिए हमारे पास आउटपुट अभी Latest वाला आया, वो जो आउटपुट आया था जिसके जस्ट पहले वो हमारा पहले वाला आउटपुट ही सेव था। तो यहाँ पे देखिए मैसेज सिग्नल, ये कैरियर सिग्नल, ये हमारे पास एम्पलीट्यूड आ रहा है। तो अब इसको हमें डीमॉड्यूलेट करना है। डीमॉड्यूलेशन में क्या हुआ कि हमें जो मैसेज सिग्नल ये हमने लिया था वो मैसेज सिग्नल हमें वापस रिकवर करना है, क्योंकि अब मैसेज सिग्नल अब हमारा क्या बन चुका है ए वेव के अंदर, यानी अब ये हमारे पास सिग्नल इस टाइप से मॉड्यूलेटेड सिग्नल है। तो चलिए मैं इसको क्लोज करता हूँ और इसको क्लोज करने के बाद हमने लिया है Demodulation के लिए एक ट्रांसफ़र फंक्शन। आप Simulink लाइब्रेरी ब्राउज़र में जाएंगे और यहाँ पे ट्रांसफ़र फंक्शन टाइप करेंगे तो ट्रांसफ़र फंक्शन का ब्लॉक आ जाएगा, या फिर आप मैथ्स के अंदर भी जाके उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली ट्रांसफ़र फंक्शन लिखता हूँ और एंटर कर दूंगा तो यहाँ पे जो भी ट्रांसफ़र फंक्शन से रिलेटेड ब्लॉक्स होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे। तो मैंने यहाँ से सेलेक्ट किया है और उसको सेलेक्ट करने के बाद मैंने यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप किया है। तो आप देख सकते हैं और भी इस ट्रांसफ़र फंक्शन के बहुत सारे ऑप्शंस दे रखे हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ ले सकते हैं। बट यहाँ पे हमें डीमॉड्यूलेशन करना है, तो हमें डीमॉड्यूलेशन के अंदर हमने जो ट्रांसफ़र फंक्शन यूज़ लिया है वो लिया है ये वाला। तो इसको ड्रैग एंड ड्रॉप किया है और इसके अंदर हम डबल क्लिक करके इसके पैरामीटर को चेंज कर सकते हैं। तो पैरामीटर चेंज करने के लिए हमने इसका जो न्यूमरेटर कोएफिशिएंट है उसको 15 रख देते हैं और जो डिनोमिनेटर कोएफिशिएंट है s प्लस फिफ्टीन रख देते हैं और उसके बाद इसको अप्लाई कर देते हैं और ओके कर देते हैं। अब डीमॉड्यूलेशन का कंसेप्ट क्या आता है कि जब भी हम सिग्नल को मॉड्यूलेट करते हैं तो सिग्नल को मॉड्यूलेट करते समय कुछ ना कुछ नॉइज़ ऐड हो जाती है और नॉइज़ एडिशन जब हम ट्रांसमिट करते हैं तो वो ज़्यादा बढ़ जाता है। तो हमें रिसीवर पे क्या चाहिए होता है कि ऐसा मॉड्यूल चाहिए ताकि हमारा सिग्नल को रिसीव करे और सिग्नल को रिसीव करके हमें एक्चुअल इन्फॉर्मेशन जो ट्रांसमिट हुई थी उसको डिकोड करे। तो डिकोडिंग का मतलब यहाँ पे हमने सिग्नल जो मैसेज सिग्नल ट्रांसमिट किया वो मैसेज सिग्नल वापस हमें रिसीव होना चाहिए रिसीवर पे। तो ये हमारा ट्रांसमीटर एंड हो गया। वैसे ही अब रिसीवर एंड बनाने के लिए हमने एक ट्रांसफ़र फंक्शन लिया है। अब रिसीवर एंड में हमारे पास कैरियर सिग्नल आ रहा है, तो सबसे पहले काम होगा कि हमें कैरियर सिग्नल को रिमूव करना है। तो कैरियर सिग्नल रिमूव करने के लिए हम एक वापस प्रोडक्ट लेते हैं। प्रोडक्ट हमारे पास मैथ simulink के अंदर आएगा, तो यहाँ पे मैथ सेलेक्ट किया हमने और यहाँ पे जाइए, इस ब्लॉक के अंदर हमें प्रोडक्ट लेना है। तो ये देखिए प्रोडक्ट यहाँ पे आया, इसको हमने ड्रैग एंड ड्रॉप किया इस ब्लॉक के अंदर। अब इसके अंदर क्या है, जो हमारा मॉड्यूलेटेड वेवफॉर्म है, ये देखिए ये वाला हमारे पास मॉड्यूलेटेड वेवफॉर्म है, तो इसको एक मॉड्यूलेटेड वेवफॉर्म ले लेते हैं और इसके साथ साथ हम लेंगे कैरियर सिग्नल जो हमने यूज़ लिया था ट्रांसमिशन के टाइम, तो ये लेंगे कैरियर सिग्नल जो यहाँ पे आ रहा है, इसको कनेक्ट कर दिया हमने। तो ये क्या करेगा, कैरियर को रिमूव करने के काम आता है। बट दोनों को जब मल्टीप्लाई किया तो जो कैरियर का एम्पलीट्यूड है यानी कॉस वेव और जो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड वेव, तो हायर फ्रिक्वेंसी ऑर्डर्स क्या होंगे, लो पास फिल्टर से अगर हम पास करते तो हायर कैरियर फ्रिक्वेंसीज रिजेक्ट हो जाएंगे और लो फ्रिक्वेंसी सिग्नल हमें मिलेंगे। तो उसका काम ये ट्रांसफर फंक्शन करता है। तो इसको जस्ट हमने अब कलेक्ट, इसको जस्ट अब हमें कनेक्ट करना है, तो ये हमने कनेक्ट कर दिया। अब प्रोडक्ट के अंदर हम आप, आप देखेंगे कि इसकी प्रॉपर्टीज़ सिर्फ नंबर ऑफ इनपुट्स टू है और सिग्नल और एट्रीब्यूट्स हमने एज इट इज़ रहने दिया। इसको ओके कर देते हैं। अब हमारे पास जो आउटपुट आएगा यहाँ पे मैसेज सिग्नल आ जाना चाहिए, बट मैसेज सिग्नल आने के पहले अब इसको चेक कैसे करेंगे, तो आइदर हम इस स्कोप में चेक कर सकते हैं या फिर नया स्कोप ले सकते हैं। तो नया स्कोप लेने के लिए हम वापस Simulink लाइब्रेरी ब्राउज़र पे जाएंगे और सिंक के अंदर जाएंगे और सिंक के अंदर हम स्कोप को सेलेक्ट करेंगे और ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और वापस इसको कनेक्ट कर देंगे अपने ट्रांसफ़र फंक्शन के आउटपुट से और फिर इसको देखते हैं रन करके। तो रन करने के बाद हम स्कोप पे स्कोप वन पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए हमारे पास मैसेज सिग्नल इस टाइप का आ रहा है जिसका एम्पलीट्यूड काफ़ी हाई है, बट हमारे पास जो इसका लिमिट है फाइव से इसको इंक्रीज़ कर रहा है। तो आप यहाँ पे आ, सेटिंग में जाके आप चाहें तो इसके स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं, लेजेंड चेंज कर सकते हैं और फ्लोटिंग टाइप स्कोप भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ तो यहाँ पे देखिए इसको जूम आउट कर सकते हैं और जूम इन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको सेलेक्ट करना है और इसको जूम आउट करना है। तो अभी ये हैंग हो गया। चलिए इसको क्लोज़ करते हैं और वापस से इसको रन करते हैं। तो यहाँ जो ट्रांसफ़र फंक्शन है वो 15 है। आप चाहें तो ट्रांसफ़र फंक्शन की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। और हमारा सिग्नल एम्पलीट्यूड था वो था हमारे पास वन, कैरियर का सिग्नल एम्पलीट्यूड भी वन रख देते हैं ताकि हमारे पास जो आउटपुट आए वो कंसिस्टेंट आए। तो ये देखिए हम रन करते हैं इसको। रन करने के बाद हमारे पास जो मैसेज सिग्नल है यहाँ पे देखिए ये मैसेज सिग्नल है, ये कैरियर सिग्नल और ये मॉड्यूलेटेड वेवफॉर्म। अब देख लेते हैं डीमॉड्यूलेटेड सिग्नल कैसा आया। तो ये देखिए डीमॉड्यूलेटेड सिग्नल इस टाइप से आया, बट हमारा जो ओरिजिनल डीमॉड्यूलेटेड फंक्शन था वो कैसा था, तो वो इसको स्कोप के अंदर देखते हैं। तो इसको डबल क्लिक करते हैं और इसके अंदर जो नंबर ऑफ इनपुट्स है उसको बढ़ा देते हैं कि हम चेक कर पाएँ कि जो हमारा आउटपुट आएगा वो दोनों एक साथ दिखे। तो यहाँ पे देखिए ये हमारे पास डीमॉड्यूलेटेड वेवफॉर्म है और अब हम ओरिजिनल जो मैसेज सिग्नल था उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ओरिजिनल मैसेज सिग्नल हमारे पास ये था। तो ये देखिए ये हमारे पास ओरिजिनल मैसेज सिग्नल हमारे पास नीचे आया और ये हमारे पास डीमॉड्यूलेटेड सिग्नल है। और इन दोनों को एक साथ देखेंगे तो अभी कुछ नहीं दिखेगा क्योंकि हमें रन करना पड़ेगा। तो इसको क्लोज़ किया हमने और इसको रन किया। तो रन करने के बाद हम इस पर डबल क्लिक करेंगे तो ये देखिए हमारे पास मैसेज सिग्नल ये ब्लू लाइन में आ रहा है और ये हमारे पास डीमॉड्यूलेटेड सिग्नल येलो लाइन में आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए एक बार इसको क्लोज़ करते हैं और वापस से जो जो एडिशन कांस्टेंट है उसको हम ज़ीरो कर देते हैं। चाहे तो आप ज़ीरो करें या फिर इसको भी रहने दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ बायसिंग चेंज होगी। ज़ीरो करने से क्या हुआ कि एग्जैक्ट जो हमारा बेस है उसको हमने बायसिंग नहीं की, जो डायरेक्टली मैसेज सिग्नल है उसको एज एन इनपुट ले लिया और इसको अप्लाई करना है और ओके करना है। अब इस इस पर डबल क्लिक करेंगे तो जैसे रन किया हमने और डबल क्लिक किया तो आप देखिएगा मैसेज सिग्नल का ऑलमोस्ट शेप ओवरलैप होके एक साथ आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा ब्लू लाइन में है वो मैसेज सिग्नल है और ये हमारे पास डीमॉड्यूलेटेड सिग्नल है। लेकिन डीमॉड्यूलेटेड सिग्नल के अंदर हमारा जो नॉइज़ जो है वो भी हमारे पास एडेड आ रहा है। तो हम इस नॉइज़ को रिमूव कैसे कर सकते हैं? तो जो ट्रांसफ़र फंक्शन की कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको चेंज करके हम इसकी नॉइज़ को पूरा सप्रेस कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको एक और ट्रांसफ़र फंक्शन लेता हूँ और उसको वापस पास करता हूँ। तो इसको वापस कॉपी करने के लिए कंट्रोल सेलेक्ट और इसको आप ड्रैग करेंगे तो ये वापस से नया as it is same property का ब्लॉक बना हुआ आ जाएगा और फिर आप इसको छोड़ दें। तो चलिए इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और इसको वापस सेकेंड ऑर्डर ट्रांसफ़र फंक्शन से पास करता हूँ, यानी कि दो ट्रांसफ़र फंक्शन हो गए और फिर इसको कनेक्ट करता हूँ और फिर इसको रन करता हूँ। तो जैसे ही रन किया हमने, यहाँ पे देखिए डबल क्लिक करते हैं, अब देखिए जो वेवफॉर्म हमारा इनपुट था ब्लू के अंदर और आउटपुट था येलो के अंदर, तो आप देखिएगा जस्ट एम्पलीट्यूड में वेरिएशन है बट हमारा जो मैसेज सिग्नल है वो एज इट इज़ दोनों का शेप सेम आ गया। तो ये हमारे पास परफेक्ट डीमॉड्यूलेटेड वेवफॉर्म आ गया जो हमने एम सिग्नल के थ्रू मॉड्यूलेट किया था। तो इस तरीके से हम सिग्नल को रिसीव करके हम उसके नॉइज़ को रिड्यूस कर सकते हैं और आइडियल ट्रांसमीटर रिसीवर सेटअप कर सकते हैं यूजिंग ए मॉड्यूलेशन। तो ये हमारा एफएम मॉड्यूलेशन का ब्लॉक है, आप डायरेक्टली इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं विथ बायस और विदाउट बायस। अब अगर मैं बायस ऐड करता हूँ सपोज टू, तो बायसिंग क्या करता है, आपका जो एम्पलीट्यूड है उसको इंक्रीज कर देता है विथ अ बेस लाइन। तो देखिए हमारा बायस टू से इंक्रीज हो गया तो हमारा मैसेज सिग्नल है वो हमारा ज़ीरो यानी कांस्टेंट टू ऐड किया तो प्लस टू जो भी मैसेज सिग्नल है वो प्लस टू पे शिफ्ट हो गया और फिर हमारे पास आउटपुट आ रहा है, यानी ज़ीरो के नीचे अब हमारे पास वेवफॉर्म नहीं आ रहा है क्योंकि इसका एम्पलीट्यूड वन है और इसको हमने शिफ्ट कर दिया टू पे, तो उसका बेस लाइन हो गया टू। तो यहाँ पे देखिएगा एम्पलीट्यूड वन था तो टू से मैक्सिमम थ्री पे जा रहा है और मिनिमम हमारे पास टू से माइनस वन पे जा रहा है, तो यानी कि बेस शिफ्ट हो गया। लेकिन हमने इसका बेस अभी शिफ्ट नहीं किया था और एनवेलप मॉडुलेटर के अंदर जब हम सिग्नल को डीमॉडुलेट करते हैं तो वो हमारा बेस ऑटोमेटिकली ज़ीरो के ऊपर आउटपुट आता है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास ज़ीरो के ऊपर ही आउटपुट आ रहा है जो येलो लाइन में डीमॉडुलेटेड वेवफॉर्म है। तो चलिए ये तो था हमारा एम्पलीट्यूड Demodulation और मॉड्यूलेशन दोनों एक ही वीडियो के अंदर। मॉड्यूलेशन हमने ऑलरेडी पहले कर रखा था, बट ये कंप्लीट सिग्नल ट्रांसमिशन और रिसेप्शन का एग्जाम्पल है जिसके अंदर हमारे पास मैसेज सिग्नल को Amplitude Modulation के थ्रू हमने ट्रांसमिट किया और उसको रिसीव किया using transfer function by also reducing the noise of the signal. तो ये आपका कंप्लीट एक मॉड्यूलेशन Demodulation का ब्लॉक यूज कर सकते हैं हम किसी भी सिग्नल को ट्रांसमिशन के लिए। तो अब हम यहाँ पे सिग्नल टाइप चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे हम सिग्नल को रिसीव या फिर डिटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.